हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल study zone पर। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि यहाँ पर यानी कि दोस्तों आप सभी को पता है कि डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आयुर्वेदिक संस्था की तरफ से आप सभी के लिए यहाँ पर 850 पोस्ट की वैकेंसी आउट की गई थी, जिसकी इन्फॉर्मेशन हमारे चैनल के माध्यम से आप सभी तक दी गई थी, जिसमें कि जो सबसे ज़्यादा यहाँ पर जो पोस्टें थी वो नर्सिंग ऑफिसर की थी, यानी कि 600 प्लस जो है नर्सिंग ऑफिसर की यहाँ पर पोस्टें निकाली गई थी। पर दोस्तों जैसा कि आप सभी को एक अनुमानित डेट यानी कि आप सभी की प्रक्रिया पूरे होने से पहले एक आर्टिकल आया था कि जिसमें कि यह बताया जा रहा था कि जो इसकी एग्ज़ाम है यानी कि जो एग्ज़ाम है वो आप सभी के अक्टूबर माह के अंदर करा ली जाएगी, यानी कि आप सभी की जो सिटी प्रेफरेंस है वो सितंबर में यानी कि सितंबर के एंड तक यहाँ पर ओपन कर दी जाएगी। पर दोस्तों अभी तक ऐसा नहीं किया गया। पर दोस्तों अब यहाँ पर कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट अपडेट निकल कर आ रही हैं जो मैं आप सभी को बताने वाला हूँ, क्योंकि इसके लिए उम्मीदवार तैयारी भी अपनी ऑलमोस्ट कर चुके हैं और जल्द से जल्द चाहते हैं कि इनकी प्रक्रियाओं को विभाग द्वारा शुरू किया जाए। तो दोस्तों उम्मीदवारों को थोड़ा और समय इन प्रक्रियाओं के लिए वेट करना होगा। दोस्तों कैसे बताता हूँ दोस्तों कितना वेट करना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों अभी तक अगर यहाँ पर बात करें तो इस एजेंसी यानी कि अभी तक यहाँ पर जो 850 की जो वैकेंसी निकाली गई थी तो उसके अंदर अभी तक यहाँ पर जो है एजेंसियाँ फाइनल नहीं हो पाई हैं, यानी कि जो एजेंसियाँ कराने वाली हैं वो अभी तक फाइनल नहीं हुई हैं। सूत्रों की मानी की अपडेट आ रही है कि इसके अंदर टीसीएस इसकी एग्ज़ाम कराएगी। तो दोस्तों अगर टीसीएस एग्ज़ाम कराती है तो उम्मीदवारों को कितना समय और वेट करना पड़ेगा, सिटी प्रेफरेंस कब करनी पड़ेगी और यहाँ पर जो एग्जामिनेशन की जो नोटिस है वो यहाँ पर कब तक आएगी, इसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। दो तीन अपडेट है जो आप सभी को इस एग्ज़ाम में क्यों डिले हो रहा है इसका कारण बताया गया है, उसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन देता हूँ। इसका लिंक आप सभी को हमारे टेलीग्राम चैनल study zone पर मिल जाएगा। और साथ ही दोस्तों जितने भी हमारे नए यूज़र जुड़ रहे हैं हमारे चैनल से जुड़ जाइए, क्योंकि दोस्तों हर एक अपडेट आप सभी को नर्सिंग भर्ती से अपडेट जो है टाइम टू टाइम अपडेट आप सभी को हमारे चैनल के माध्यम से दिया जाएगा। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर एक डिले करने का सबसे पहले वजह है कि यहाँ पर यानी कि दोस्तों आप सभी के लिए यानी कि डॉक्टर राम लोहिया की तरफ से यहाँ पर एक वैकेंसी निकाली गई थी, यानी कि चौबीस नौ दो हज़ार चौबीस के अंदर इसके बारे में मैंने आप सभी को अपने वीडियो में अपडेट दिया था, जिसकी यहाँ पर जो है वॉक इन इंटरव्यू यानी कि आप सभी के ऑन मेरिट बनकर इंटरव्यू बेसिस पर यहाँ पर सिलेक्शन किया जाएगा। जो वैलिडिटी टाइम है वो सात दस दो हज़ार चौबीस है और इनकी प्रक्रिया यहाँ पर जो है दोस्तों अक्टूबर के पंद्रह या सोलह तारीख तक यहाँ पर जो है उनकी प्रक्रिया पूरी की जाएगी। पर दोस्तों यहाँ पर यह सवाल नहीं है कि इस वैकेंसी के चलते उम्मीदवारों की नर्सिंग की एग्ज़ाम जो है वो डिले की जा रही है, उनकी एडमिट कार्ड नहीं जारी की जा रही है। दोस्तों सूत्रों की माने कि जो बताया जा रहा है कि यानी कि जिस कंपनी को इस एग्ज़ाम को कराने के लिए जो प्रक्रिया दी जाएगी, क्योंकि दोस्तों टीसीएस का अगर आप थोड़ा सा भी रिपोर्ट देखें तो नर्सिंग के अंदर यहाँ पर जो है एसजीपीजीआई के अंदर में टीसीएस ने एजेंसी ने उस एग्ज़ाम को कंडक्ट कराया था, पर उसके अंदर कुछ धांधलियाँ हुई थी, जिसके कारण वो फिर से इन भर्तियों में कोई भी धांधली नहीं चाहता है। और दूसरी चीज़ दोस्तों, टीसीएस के पास यहाँ पर जो है शेड्यूल जो है इस एग्ज़ाम को कंडक्ट कराने के लिए अभी खाली नहीं है, क्योंकि ऑल ओवर इंडिया के अंदर एसएससी एमटीएस की जो एग्ज़ाम है वो यहाँ पर चलने वाली है और जो इसकी एग्ज़ाम की प्रक्रिया है वो यहाँ पर जो है 14 नवंबर 2024 तक चलने वाली है। तो ये जो स्लॉट है उनके पास खाली नहीं है, क्योंकि ये अभी तक कंफर्मेशन नहीं है दोस्तों, क्योंकि जो सूत्रों के माने की जो बताया जा रहा है कि टीसीएस ही कराएगी, क्योंकि अदर एजेंसियां अगर इस एग्ज़ाम को कंडक्ट कराती तो वो अभी तक इसकी जो सिटी प्रेफरेंस की जो पोर्टल है वो यहाँ पर खोल दी होती, पर उन्होंने ऐसा नहीं किया है। यहाँ पर पूरी अनुमानित है कि टीसीएस ही इस एग्ज़ाम को कंडक्ट कराएगी और कंडक्ट आप सभी के नवंबर में देखने को मिलेगा, यानी कि 20 या 22 नवंबर से टीसीएस जो है इसकी एग्ज़ाम कंडक्ट करा सकती है, यह कोई कंफर्मेशन डेट नहीं है। पर दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ की कंफर्मेशन है कि जो सिटी प्रेफरेंस है, यानी कि जो आप सभी का सिटी प्रेफरेंस है वो क्या होने वाला है वो मैं यहाँ पर बताने वाला हूँ, क्योंकि सिटी प्रेफरेंस की जो यहाँ पर पोर्टल है वो कब तक खोला जाएगा। तो यानी कि जो सिटी प्रेफरेंस है वो आप सभी के अक्टूबर में, यानी कि 15 या 16 अक्टूबर तक, यानी कि 15 या 16 अक्टूबर तक आप सभी के पोर्टल को खोला जाएगा और लगभग यहाँ पर जो है 10 से 15 दिनों के बीच तक इस पोर्टल को खोला जाएगा और उम्मीदवारों को अपने पोर्टल में एग्जाम सिटी को लेकर प्रेफरेंस करना होगा। उसके बाद ये सबमिट होने के बाद दोस्तों आप सभी के सामने इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर, यानी कि टीसीएस द्वारा इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर एक नोटिस जारी की जाएगी आप सभी के यहाँ पर जो है एग्ज़ाम डेट के लिए और साथ ही दोस्तों उनके एडमिट कार्ड के लिए। यानी कि ऑलमोस्ट अगर यहाँ पर सिटी प्रेफरेंस भराया जाता है तो कम से कम 20 से 22 दिनों के अंदर उनके एडमिट कार्ड जारी किए जाते हैं और एडमिट कार्ड जारी करने के बाद आप सभी की यहाँ पर जो एग्जामिनेशन है वो यहाँ पर जो कंडक्ट होती है 10 या 12 दिनों के अंदर कंडक्ट कर ली जाती है। तो ऑलमोस्ट अगर आप देखें तो आप सभी की प्रक्रिया जो है सबसे पहले जो डिले होने का कारण है, यानी कि आप सभी की जो एग्ज़ाम है वो यहाँ पर दिसंबर में बिल्कुल ही कराई जाएगी टीसीएस के द्वारा। पहला जो सबसे देरी हुआ क्यों, क्योंकि आप सभी के सामने एक नई भर्तियाँ यहाँ पर जो है, यहाँ पर डॉक्टर राम लोहिया की तरफ से आई, जिसके अंदर यहाँ पर विभाग को इस वैकेंसी को भी पूरा करना है, क्योंकि तत्काल प्रभाव से यहाँ पर जो है इमरजेंसी वैकेंसी ये निकाली गई है, क्योंकि वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से सिलेक्शन करना है। साथ ही जिस कंपनी को, यानी कि जिस एजेंसी को इस एग्ज़ाम को कंडक्ट कराने के लिए कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है, उनके पास अभी स्लॉट खाली नहीं है। और यहाँ पर आप सभी को पता है कि एमटीएस के अंदर अंठावन से लेकर यहाँ पर जो है पैंसठ हज़ार तक, यहाँ पैंसठ लाख तक उम्मीदवारों ने फॉर्म फिल किए हैं। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं।
हो सकता है कि कुछ उम्मीदवार आप भी होंगे जो एमटीएस का फॉर्म भरे होंगे। तो इसलिए दोस्तों स्लॉट खाली नहीं है, एग्जाम सेंटर भी खाली होने के बहुत ही कम चांसेस हैं, क्योंकि पूरा शेड्यूल यहाँ पर जो है बिजी है नवंबर चौदह तक दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर यह टीसीएस जो है अपनी प्रक्रियाओं को जोड़ेगा, तो ऑलमोस्ट जो आप सभी की एग्ज़ाम है नवंबर या दिसंबर में कंफर्मेशन है दोस्तों। यानी कि दिसंबर तक अगर आप मानते हैं तो यहाँ पर जो है आप सभी के राम लोहिया की यहाँ पर राम लोहिया संस्थान की जो एग्ज़ाम है वो आप सभी के दिसंबर में यहाँ पर कर ली जाएगी और जल्द ही से जो है इन सभी प्रक्रियाओं को पूरा भी कर लिया जाएगा। तो यानी कि दोस्तों यहाँ पर जो स्लॉट की बातें थी जो खाली नहीं थी, साथ ही यहाँ पर जो है राम लोहिया इंस्टीट्यूट्स के पास इनके पास अपनी वैकेंसी के लिए भी यहाँ पर क्लियर करना है। और सबसे ज़रूरी है जो एजेंसियाँ को काम करनी है उनके पास अभी तक जो है यहाँ पर जो है व्यवस्था पूरे तरह से फुल है, स्लॉट खाली नहीं है, जिसके कारण वो इनकी नोटिस नहीं निकाल रहा है। पर इस बात को बिल्कुल ही कंफर्म रखिएगा कि जो जो आप सभी की नोटिस है वो आप सभी को जल्द ही प्रेफरेंस अक्टूबर में ही यहाँ पर देखने को मिलेगा। इस बात का बिल्कुल ही कंफर्मेशन रख सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी के जो सवाल निकल कर आ रहे थे स्टाफ नर्सिंग के 600 ज़्यादा प्लस पोस्टों के लिए, क्योंकि राम लोहिया की जो एग्जामिनेशन है, राम लोहिया राम लोहिया इंस्टीट्यूट की जो एग्जामिनेशन है वो यहाँ पर कब तक होगी, तो मैंने आप सभी को सारी चीज़ बता दी गई है यहाँ पर जो है। तो इसके रिगार्डिंग अगर हमारे पास और कोई इन्फॉर्मेशन आती है या एजेंसिया के लिए आती है, क्योंकि इसके बाद की भी कोई कंफर्मेशन नहीं है, एक अनुमानित जो है न्यूज़ जो आर्टिकल आया था उसके माध्यम से मैंने आप सभी को यहाँ पर जो है कुछ डाउट्स पर यहाँ पर जो है अनुमानित चीज़ें जो है बता दी हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी के लिए अपडेट निकल रही थी जो हमारे चैनल के माध्यम से आप सभी को शेयर किया गया। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक दोस्तों जय हिंद।